राधे राधे दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे राधा कुंड स्नान की महिमा की, पुत्र प्राप्ति का उपाय क्या होता है, संतान प्राप्ति का उपाय और अहोई अष्टम तिथि के बारे में। राधा कुंड स्थान, राधा कुंड स्थान कहाँ पर है, राधा कुंड स्नान कब है, राधा कुंड स्नान का महत्व क्या है, राधा कुंड स्नान की विधि क्या है, स्नान का मुहूर्त क्या है, संतान प्राप्ति के लिए क्या प्राप्ति का क्या तरीका होता है, ये सब आज हम बात करेंगे। दोस्तों राधा कुंड स्नान 2022 में कब है, ये क्या होता है, इसका क्या महत्व है, श्री राधा कुंड स्नान की कहानी व पौराणिक मान्यता के बारे में आप आज हम बात करेंगे। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार अहोई अष्टमी के दिन प्रत्येक वर्ष श्री राधा कुंड में पति व पत्नी दोनों को ही निर्जला व्रत रखकर मध्य रात्रि के समय में राधा कुंड में डुबकी लगानी चाहिए। ऐसा करने से दंपति के घरों में संतान उत्पत्ति जल्दी ही होती है, संतान संबंधी मनोकामना पूर्ण होती है। यह प्रथा द्वापर युग से चली आ रही है। तो आइए अब हम बात करते हैं राधा कुंड स्नान कब है, शुभ मुहूर्त क्या होगा और अहोई अष्टमी के बारे में। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो नोटिफिकेशंस है वो सब आपको बेल आइकन के थ्रू मिलते रहें और आप दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इसका ज्ञान प्राप्त कर सकें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। राधा कुंड स्नान सोमवार 17 अक्टूबर 2022 को है। राधा कुंड स्नान मुहूर्त ग्यारह बजकर चालीस मिनट से रात को, रात्रि में, यानी कि ग्यारह बजकर चालीस मिनट से मध्यरात्रि से बारह बजकर तीस मिनट यानी कि सुबह अक्टूबर 18 में पड़ रहा है। यानी कि ये शुरू होगा 17 अक्टूबर की रात को ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर और ये मुहूर्त रहेगा 18 अक्टूबर की सुबह साढ़े बारह बजे तक। यही इसकी अवधि रहेगी। कुछ अवधि, कुल अवधि इसकी रहेगी 50 मिनट, यानी कि ग्यारह चालीस से बारह तीस तक। कुल मिनट बैठ रहे हैं फिफ्टी मिनट्स ओनली। तो अहोई अष्टमी व्रत 17 अक्टूबर 2022 को है। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 17 अक्टूबर 2022 को नौ बजकर उनतीस मिनट पर सुबह और ये समाप्त होगी अट्ठारह अक्टूबर, अट्ठारह अक्टूबर के दिन सुबह ही ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट पर। कार्तिक मास के अष्टमी को जिन जोड़ों को संतान उत्पत्ति नहीं होती या पुत्र की प्राप्ति नहीं होती, वे निर्जल व्रत रखना सप्तमी की रात को यानी अष्टमी को पुण्य नक्षत्र में 12 बजे से स्नान करते हैं वो लोग जिनको संतान प्राप्ति चाहिए होती है। इसके बाद स्त्रियां अपने बाल खुले रखती हैं और राधा की भक्ति करती हैं और आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। यानी कि दोस्तों आप समझे शायद कि सप्तमी की रात को यानी कि अष्टमी की सुबह को राधा कुंड में स्नान करना चाहिए। रात्रि को 12 बजे स्नान आरंभ हो जाता है और स्नान करने के बाद औरतें अपने बाल खुले रखती हैं और बाल खुले रखकर वो राधा की भक्ति करती हैं और आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। इस दिन पवित्र राधा कुंड पर कद्दू व अन्य प्रसाद सामग्री दंपत्ति चढ़ाते हैं। आधी रात को भक्त राधा कुंड में डुबकी लगाते हैं। वह इसके बाद श्याम कुंड में भी डुबकी लगाने का एक पुराना, पौराणिक कहावत बनी हुई है, वो भी ज़रूरी है। पहले राधा कुंड में स्नान करें, फिर श्याम कुंड में स्नान करें और फिर से एक बार फिर राधा कुंड में स्नान करें। राधा कुंड स्नान की विधि क्या है दोस्तों, जानते हैं। अहोई अष्टमी के दिन राधा कुंड में डुबकी लगाने से गर्भधारण में सफलता मिलती है। विश्वास हो तभी ये सब कुछ होता है, क्योंकि बिना विश्वास के हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते। मन में पूर्ण विश्वास रखिए कि ऐसा होगा, निश्चित रूप से भगवान ऐसा फल हमको देंगे, क्योंकि अगर मन में विश्वास है तो सब कुछ, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं मिलता हम लोग को, क्योंकि भगवान भी विश्वास के सहारे चलते हैं। जो भगवान को मानता है, उस पर यकीन करता है, वो ये सब कुछ ये प्राप्त कर सकता है। तो दोस्तों, इस विश्वास के साथ ही हजारों की संख्या में जुड़े गोवर्धन जुड़े भक्त गोवर्धन पहुँचते हैं और डुबकी लगाकर राधा रानी का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। मध्यरात्रि के समय पवित्र राधा कुंड में डुबकी लगाने का सर्वश्रेष्ठ समय है, क्योंकि डुबकी स्टार्ट होती है बारह बजे से और उसके बाद रात्रि भर चलती है, सुबह तक चलती रहती है डुबकी, क्योंकि स्टार्ट जो जो उसका समय आरंभ होता है वो सही बारह बजे शुरू हो जाता है और पूरा चलता रहता है। अपनी मनोकामना पूर्ण होने का विश्वास मन में रखकर दंपति पानी में खड़े होकर कुछ मांडा व कद्दू, जिसे पेठा भी कहते हैं, श्री राधा रानी को अर्पित करते हैं। कुछ मांडा को लाल वस्त्र में सजाकर अर्पित किया जाता है। कहा जाता है कि जिन जोड़ी जिन जोड़ों की मन्नतें पूर्ण, जिन जो जोड़े वहाँ पे गए थे संतान प्राप्ति के लिए, कुछ भी मांगने के लिए, अगर उनकी मन्नतें पूर्ण होती हैं तो पुनः राधा कुंड की यात्रा वो करते हैं और डुबकी भी लगाते हैं और माता का, राधा रानी माता का आभार प्रकट करते हैं। राधा कुंड स्नान की पौराणिक मान्यता के अनुसार श्री कृष्ण गोवर्धन में गाय चराने जाते थे। इसी दौरान आरण्य नाम के एक राक्षस ने गाय के बछड़े का रूप धारण कर लिया और श्री कृष्ण पर हमला करना उसने चाहा, लेकिन श्री कृष्ण ने उसको पहचान लिया और उसका वध कर दिया। राधा कुंड क्षेत्र पहले अहिष्टासुर की नगरी अरीदबंती नाम से बना था। जो जो जिस राक्षस को श्री कृष्ण ने मारा था उसी की नगरी बनी हुई थी राधा कुंड क्षेत्र जो था। श्री कृष्ण ने अरिष्टासुर का वध कर दिया। गो और गोवंश के रूप में, लेकिन जब श्री कृष्ण ने उसका वंश किया वो गौरव गोवंश के रूप में था, इसलिए राधा रानी ने कृष्ण से कहा कि कृष्ण, जो आपने गोवंश हत्या, जो आपने हत्या की है वो गोवंश के रूप में था, तो आपको हत्या का पाप लगेगा गोवंश का। जैसे कि, कि वो तो जो राक्षस था वो तो गौ का रूप लेकर आया था, तो राधा रानी ने बोला कि आपने तो गौ हत्या की है तो आपको पाप लगेगा इसका। तो राधा ने कृष्ण से कहा, सभी पवित्र नदियों के स्नान करके स्वयं को शुद्ध करके आप उसने राधा रानी ने कहा कि कृष्ण जी महाराज, आप जो हैं सभी पवित्र नदियों का स्नान कीजिए और स्वयं को शुद्ध कीजिए जो अपने पाप किए हैं। तो श्री राधा रानी को प्रसन्न करने के लिए श्री कृष्ण ने सभी पवित्र नदियों का जल एक एक स्थान पर इकट्ठा किया। कृष्ण ने अपने चरण कमलों को ज़मीन पर मारा, जिससे सभी पवित्र नदियों का पानी एक साथ उस स्थान पर जमा हो गया। उसी समय से इस स्थान को श्याम कुंड के नाम से जाना जाता है। यह देख राधा रानी ने अपनी चूड़ियों से ज़मीन खोदी और श्याम कुंड के पास ही उसके बराबर में एक और कुंड बनाया और सभी पवित्र नदियों से इस कुंड में प्रवेश करने का अनुरोध किया। राधा रानी ने सभी नदियों से अनुरोध किया कि मेरे कुंड में प्रवेश करो। इसी तरह यह कुंड भी राधा रानी के नाम से कुंड राधा रानी के नाम से मशहूर हो गया और राधा रानी के तट पर राधा रानी के आठ मित्र भी मित्रों के नाम से कुंज बने हुए हैं, जो महारास के पश्चात श्री कृष्ण ने राधा हाँ वहाँ पर जो आ, वो कुंज बने हुए हैं, उनकी जो सहेलियाँ थी वो और रात को वहाँ पर सब गोपियों ने और राधा रानी ने महारास किया। महारास के पश्चात श्री कृष्ण व राधा जी को राधा श्री कृष्ण व राधा जी ने वरदान दिया कि जो भी दंपत्ति इस विशेष दिन पर इस स्थान पर आएगा, स्नान करेगा, वो पुत्र प्राप्ति व पुत्र उसको पुत्र प्राप्ति होगी। ऐसा माना जाता है कि कार्तिक माह के पूर्ण नक्षत्र में श्री कृष्ण मध्यरात्रि बारह बजे तक राधा जी व जो गोपियाँ थी, उनकी सखियाँ थी वो आठ, वो वहाँ पर रासलीला करती हैं। तो दोस्तों उम्मीद है मुझे आपको आपको ये सब समझ में आया होगा और उम्मीद है कि जो भी मैंने समझाया कि क्या विधि है स्नान की, क्यों किया जाता है, वो सब आपको समझ में आएगा और उम्मीद है आप लोग अपने दोस्तों से शेयर भी करेंगे ये जो जानकारी मैंने आपको बताई है। धन्यवाद दोस्तों, राधे।